9 मार्च को हरियाणा के सिरसा से एक मिसाइल निकलती है जिसकी स्पीड ध्वनि से तीन गुना ज़्यादा थी और वो पाकिस्तान के एयर स्पेस को क्रॉस कर कर पाकिस्तान में 100 किलोमीटर अंदर चली जाती है। और आप यहाँ पर इस वीडियो में देख ही सकते हैं कि वो मिसाइल जहाँ पर गिरी थी वहाँ पर कितनी पैनिक सिचुएशन हो गई है। और उसके अगले ही दिन Pakistani military spokesperson major general Babar Iftikhar ने कहा है कि high speed flying object crash near its eastern city of Main Chanu. असल में क्या बात है कि 9 मार्च की रात को इंडियन आर्मी अपने मिसाइल की रूटीन मेंटेनेंस कर रही थी। इसी दौरान एक मिसाइल मिस फायर हो गया और वो जाकर पाकिस्तान में 100 किलोमीटर अंदर चला गया। और बहुत सारे आर्टिकल में इनफैक्ट पाकिस्तानी आर्मी ने भी कहा है कि ये मिसाइल brahmos मिसाइल हो सकती है, लेकिन ये कोई बहुत बड़ा दुर्घटना नहीं था। ऐसे एक्सीडेंट साल में दो तीन बार हो जाते हैं, लेकिन ये बात मानना पड़ेगा कि पाकिस्तान और India ने इस सिचुएशन को बहुत ही अच्छे से हैंडल किया है।